ये ऑप्शंस जो हैं ये क्या चीज़ है, इसको अब डिस्कस करते हैं। देखिए ऑप्शंस दो किस्म के ही हैं, call option and put option. Option भी एक किस्म का एक यूँ समझ लें कि एक एग्रीमेंट टाइप चीज़ ही है। It gives the holder the right to buy a fixed number of shares of a particular entity at a specified price, which is called exercise price, either before or at a fixed future date. जरा नोट करें यहाँ कि कॉल ऑप्शन में क्या है कि आपको राइट मिलेगा to buy a certain commodity और certain share at a certain price, एक एक्सरसाइज प्राइस पर, जो प्राइस पहले से तय है, एक फ्यूचर डेट। ये कॉल ऑप्शंस की बात है। And there is a price premium. ये एक पॉइंट और नोट करें कि यहाँ पर आपको प्राइस भी पे करनी पड़ती है, यानी भले ही नॉमिनल होगी लेकिन एक प्राइस पे करनी पड़ती है। Non refundable of buying an option, यानी आपको एक प्राइस पे करनी पड़ेगी जिसकी नॉन रिफंडेबल है। अगर फ़र्ज़ करें आप नहीं जाते इस डील में प्रॉपरली, यानी फाइनल नहीं करना चाहते, तो प्राइस आपने पे की आपको नुकसान हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आपने ऑप्शन ख़रीदने हैं तो आपको थोड़े बहुत पैसे इनिशियली देने पड़ेंगे। The holder has right to buy, not the obligation. Interesting है ये भी कि जो होल्डर है यानी कॉल ऑप्शंस के, आपके पास राइट तो है टू बाई, लेकिन नॉट नेसेसरली आपको ज़रूरी ख़रीदना है, नहीं, ये ज़रूरी नहीं है। मतलब आपने कॉल ऑप्शन में गए तो आपने पेमेंट कर दी कॉल ऑप्शंस की, जो भी नॉमिनल अमाउंट पे की आपने पे कर दी। अब आप चाहते हैं कि जी प्राइसेस मेरे बारे में नहीं आ रही हैं, तो आप कैंसिल कर दें, लेकिन वो जो पैसे आपने दिए हैं वो आपके गए, वो ख़त्म हो गए, वो आपको नहीं मिलेंगे वापस, ठीक है। तो ये एक नुकसान इसमें हो जाता है कि अगर आप ऑनर नहीं करते। पुट ऑप्शन में क्या है, it gives the holder the right to sell fixed number of shares or commodity of a particular entity at a specified price on or before a specified date. Again वही चीज़ है कि अगर एक ख़रीदने वाला तय कर लेता है कि मैंने इतने शेयर इस प्राइस पर इस कंपनी के ख़रीदने हैं, तो बेचने वाला भी देखता है कि मैंने इतने शेयर आपको इस प्राइस पर इस डेट को बेचने भी हैं, ठीक है। अच्छा, इसमें एक इंटरेस्टिंग बात यह भी है कि ऑप्शन की इनिशियल पेमेंट तो करनी पड़ती है, नॉर्मली करनी पड़ती है, ऐसा नहीं है कि ऑप्शन की प्राइस नहीं पे करनी पड़ती। लेकिन अगर फ़र्ज़ करें ख़रीदने वाला और बेचने वाला तय कर लें कि ठीक है ऑप्शन जेंटलमैन है एग्रीमेंट में, तो they can forgo to, लेकिन जनरली इसकी एक प्राइस पे करनी पड़ती।
इसमें volatility of price is an important determinant of option price, usually three months option. इसमें देखें कि जो कमोडिटी या जो शेयर आप ख़रीदना चाह रहे हैं उसकी प्राइस में फ्लक्चुएशन है। अब उस फ्लक्चुएशन को गेन करने के लिए ही तो ये ऑप्शंस में जा रहा है। अब ये थ्री मंथ्स की, इसी हिसाब से आपका जो ऑप्शन की प्राइस है वो भी डिटरमिन होती है। मसलन आपने किसी कंपनी का शेयर बारह रुपये में ख़रीदने की ऑप्शन ख़रीदी है लेट्स से, तो और आपने उस पर फ़र्ज़ करें दो रुपये पर शेयर ऑप्शन पे किए हैं, तो आपने एक हज़ार शेयर के दो हज़ार रुपये तो जमा पे कर देना ऑप्शन की प्राइस, ठीक है। अच्छा, अब ये जो ऑप्शन प्राइस है, अगर शेयर की प्राइस बहुत बढ़ जाती है तो चूँकि जिसके पास ऑप्शन है वो एडवांटेज में है, तो उसके ऑप्शन की प्राइस भी बढ़ जाएगी। कहने का मतलब ये है कि अगर शेयर की प्राइस में फ्लक्चुएशन आती है तो जो प्राइस ऑफ ऑप्शन है वो भी फ्लक्चुएट करती है। और कुछ लोग जो है वो कंक्लूड नहीं करते, सिर्फ अपना ऑप्शन बेच कर ही अपने पैसे जो है ड्रॉ कर लेते हैं, तो ऐसा भी पॉसिबल है। अब देखिए इसमें फ़र्क क्या है ऑप्शंस में और फ्यूचर्स में। With future both parties are obligated to complete the transaction either by reverse trade or actual delivery. जैसे मैंने कहा था ना कि वो म्यूचुअली एग्री कर ले तो वो रिवर्स भी हो सकता है या फिर एक्चुअल डिलीवरी में। लेकिन कॉल ऑप्शन है, there is no obligation to exercise the option. If the option buyer has the right to buy, the option seller may be obligated to sell. अगर उसके पास ख़रीदने का राइट है, उसके पास बेचने का राइट भी है। लेकिन अगर किसी वजह से कोई भी जो बायर है वो नहीं ख़रीदना चाहता, वो देख रहा है कि प्राइस बहुत बढ़ रही है, तो बढ़ने बल्कि मुझे अगर मिलेगी तो मुझे फ़ायदा नहीं होगा, या कम हो रही तो मुझे फ़ायदा नहीं होगा, तो इसलिए वो फॉरगो कर देता है। यानी ऑप्शन जो है ना उसको फाइनल करता ही नहीं है, छोड़ देता है कि ठीक है रहने दें, बस जो हमने ऑप्शन की प्राइस पे की है वो हमें नुकसान हो जाएगा। और ये नॉर्मली ऐसे होता है कि अगर आपको बारे में नहीं आ रही है चीज़ तो आप अपना ऑप्शन फोरगो कर देते हैं। जैसे मैंने कहा ना शुरू में कि आपका राइट तो है टू बाई, लेकिन मजबूरी नहीं है कि ज़रूर बाई करें आप, मर्ज़ी है आपकी, अगर आपको फ़ायदा नज़र आएगा तो बाई कर लें, अगर फ़ायदा नहीं है तो आप फॉरगो कर सकते हैं और जो प्राइस आपने ऑप्शन की पे की है वो ज़ीरो हो जाएगी। लेकिन जनरली होता ये है क्योंकि ये ऑप्शंस मार्केट में ख़रीदे और बेचे जा सकते हैं। लंदन लंदन में तो पूरी एक स्टॉक एक्सचेंज है, एक एक्सचेंज है जिसमें ऑप्शंस की बाइंग और सेलिंग होती है। बेसिकली ये एक किस्म की गैम्बलिंग है।
कि देखिए आपके पास अभी कुछ भी नहीं है, फ्यूचर में आप एक बाइंग एंड सेलिंग की बात कर रहे हैं, भले ही आपके पास पैसे हैं या नहीं है, ख़रीदना चाहेंगे कि नहीं ख़रीदना चाहेंगे, लेकिन आप एडवांस में एक डील कर रहे हैं कि जी इस होप में कि जी हमें कुछ फ़ायदा हो जाएगा, और इनिशियली आपने कुछ पेमेंट भी की हुई है। तो डिपेंड करता है कि आप क्या करें। नॉर्मली होता ये है कि हम ये ऑप्शन उस सूरत में ख़रीदते हैं कि जब हमें ये पता हो कि ये शेयर की प्राइस बढ़ने जा रही है और आज हम इसको इस प्राइस पर ख़रीद लेते हैं और इस उम्मीद पर कि तीन महीने के ऑप्शन पर हमारे पास तीन महीने के बाद इतने पैसे अवेलेबल हो जाएंगे कि हम ये शेयर ख़रीद सकते हैं, इस होप में आप ये कुछ करते हैं। अच्छा, ये भी है अगर फ़र्ज़ करें, अगर फ़र्ज़ करें है ही दो हज़ार रुपये, तो दो हज़ार में अगर दस रुपये का शेयर तो आपको दो सौ शेयर मिलेंगे, और अगर सौ रुपये का शेयर आपको उसमें बीस शेयर मिलेंगे, तो वो तो कुछ भी नहीं। इसलिए आप सोचते ही हैं कि जी हम आज ऑप्शंस ख़रीदें और एक लेट से एक ऑप्शन दो रुपये का है, तो आप दो हज़ार में एक हज़ार शेयर के ऑप्शंस ख़रीद सकते हैं, एक हज़ार शेयर ख़रीद सकते हैं तीन महीने के बाद, और प्राइस पहले से तय हो जाएगी, उसमें आपको नफ़ा भी हो सकता है, नुकसान भी हो सकता है। तो ये ऑप्शंस में ये पॉसिबिलिटी है कि जी आप ख़रीदने वाला जो है वो चाहे तो ऑप्शन को ऑन करे या उसको सेल आउट करे। तो जैसे मैंने बताया इसकी प्राइस मार्केट में आती है, तो सम टाइम ये होता है कि जब देख रहे हैं कि भाई हमारे ऑप्शन की प्राइस कम होती चली जा रही है, तो ऑप्शन को मार्केट में सस्ते दाम पे नुकसान अपना कम कर सकते हैं। और अगर आप नहीं करते तो ड्यू डेट पर अगर आप नहीं ख़रीदते तो आपने जो ऑप्शन प्राइस पे की है वो ज़ीरो हो जाएगी, क्योंकि मार्केट में फिर कोई ख़रीदेगा नहीं। तो इसकी भी एक पूरी मार्केट है, जैसे शेयर बेचे ख़रीदे जाते हैं इसी तरह ऑप्शंस भी मार्केट में बेचे और ख़रीदे जाते हैं। इत्तेफाक की बात है कि पाकिस्तान में ये अभी इतनी पॉपुलर नहीं है क्योंकि ये बहुत बड़ा रिस्क है इस सेंस कि देखें आपने ऑप्शन की पेमेंट तो कर दी, अब आप बाद में उस डील को फाइनल करते हैं कि नहीं करते तो देर इज़ ए लॉस, क्योंकि आप वो पैसे तो वापस नहीं कर सकते। हाँ, बचत यही है कि अगर वो ऑप्शन की मार्केट है, नॉर्मली हम फाइनेंस में पढ़ाते हैं कि इनकी वैल्यू कैसे डिटरमिन की जाती है ऑप्शंस की भी, तो ये बेसिकली एक बहुत बड़ी बिज़नेस है। बाहर तो ये बहुत है, लेकिन पाकिस्तान में इसकी तिजारत ज़रा तो कम हो रही है। The holder of the option has the right to exercise it and will do so if conditions are advantageous. Clear कर रहा है बात कि अगर आपको नफ़ा नज़र आ रहा है, अच्छा फ़ायदा नज़र आ रहा है, तो फिर आप ऑप्शन को आप ऑनर करें और आखिर तक जाएं और शेयर ख़रीद लें। लेकिन अगर आप समझते हैं कि अनफेवरेबल है तो फिर आप क्विट भी कर सकते हैं ऑप्शन को बेचकर, और अगर आप नहीं करते तो जो ऑप्शन के पैसे आपने पे किए वो आपका लॉस हो जाएगा। Thus the The to pay off the option is a contingent on the event may taking place, so option sometimes referred to as a contingent claim. देखिए ना, डिपेंड करता है ना कि जो शेयर आपने ख़रीदने जा रहे हैं उसकी प्राइस फ्लक्चुएट होगी तो कैसे होगी, अपवर्ड जाएगी, डाउनवर्ड जाएगी, तो डिपेंडिंग ऑन दैट, इसीलिए इसको कहते हैं कंटिंजेंट क्लेम, कि एक हैपनिंग के ऊपर है कि क्या होने जा रहा है, उसके उसकी बेस पर आप समझ लें कि ये शेयर की जो प्राइस है अप एंड डाउन गई तो ऑप्शन की प्राइस भी अप एंड डाउन जाएगी। और ख़रीदने वाले को फ़ायदा तभी होगा जब मार्केट में प्राइस ज़्यादा हो और स्ट्राइकिंग प्राइस जिसको हम कहते हैं वो एक्सरसाइज प्राइस जो है वो कम हो, क्योंकि कम में ख़रीद कर आपको मिलेगा ज़्यादा वैल्यू का शेयर। नुकसान हो जाएगा बेचने वाले को, फ़ायदा हो जाएगा नुकसान ख़रीदने वाले को। लेकिन अगर रिवर्स हो तो फिर आपको नुकसान हो जाएगा, क्योंकि आपको महंगा मिलेगा जबकि ख़रीदने बेचने वाला आपको सस्ते दामों ख़रीद कर देगा। लेकिन ज़रूरी नहीं है, जैसे मैंने कहा कि आप इसको ज़रूर कंक्लूड करें, इट डिपेंड कि आप दरमियान में ही अपना ऑप्शन बेच के अलग हो जाएं, ठीक है, क्योंकि राइट आपके पास, ऑब्लिगेशन नहीं है। ऑब्लिगेशन का मतलब है कि you are not suppose to buy, if you want, if you don't want to buy, you got the right to, कि आप उसको सेल ऑफ कर सकते हैं या आप विड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन नुकसान तो हो जाएगा, फिर जो पैसे आपने दिए हैं वो नुकसान में चले जाएंगे। Thank you very much.